Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा first article Shanghai cooperation organisation के समिट के बारे में है। अभी हाल ही में इसकी समिट को उज्बेकिस्तान के समरकंद में आयोजित किया गया, कन्वीन किया गया। क्या रही की हाईलाइट्स जानने की आवश्यकता है। यहां पर बातचीत की गई कॉम्प्रिहेंसिव एक्शन प्लान के बारे में जो 2023 से 27 के बीच में एप्लीकेबल रहेगा। फंडामेंटली ये जो कॉम्प्रिहेंसिव एक्शन प्लान रहा, इसमें प्रोविजंस रहे कि किस प्रकार से जो सभी देश हैं वो अपनी नेबर्स के साथ अच्छे रिलेशंस को स्टैब्लिश करेंगे, फ्रेंडशिप मेंटेन करेंगे और मेंबर स्टेट्स के बीच में कोऑपरेशन को स्टैब्लिश किया जाएगा। So long term good neighbourliness पर बातचीत की गई। यहां पर चर्चा की गई कि ईरान को एक मेंबर के तौर पे एससीओ में एंट्री दे दी जाएगी। जब भी मैं यहाँ पे चर्चा करता हूँ कि कितने मेंबर्स हैं एससीओ में, तो एक बार बात आपके मन में कंफ्यूजन आती है कि ईरान को मैंने काउंटिंग में क्यों नहीं लिया। ईरान अभी एससीओ का मेंबर बनने की प्रक्रिया में है, इन द प्रोसेस है। अभी ईरान एससीओ का मेंबर बना नहीं है। ईरान को एससीओ के मेंबर बनाए जाने के तौर पर एडमिट कर लिया गया था 2021 में। आपने किसी को एक्नॉलेज तो कर लिया कि ठीक है हम आपको मेंबर बना लेंगे, लेकिन कुछ पेपर वर्क होता है, कुछ मैकेनिज्म होता है जिसको कंप्लीट होने में समय लगता है। तो यद्यपि ये क्लियर हो गया है कि ईरान एससीओ का मेंबर बनेगा, लेकिन पूरा प्रोसीजर कंप्लीट होके जो फुल फ्लेज्ड मेंबरशिप है ईरान को मिलने में, वो मिलेगी 2023 में। तो 2023 के बाद से हम ईरान को एससीओ के मेंबर के तौर पे काउंट करेंगे। अभी ईरान इन द प्रोसेस है एससीओ का मेंबर बनने के लिए। जो प्रोसीजर है बेलारूस को एससीओ का मेंबर बनाए जाने को लेकर, उसे भी स्टार्ट कर दिया गया है, उसे भी एडमिट कर लिया गया है। तो अब ऐसा नहीं कि बेलारूस मेंबर बन गया, प्रक्रिया शुरू होगी। जैसे अब ईरान को ही कितना समय लग गया मेंबर बनने में, तो बेलारूस को और भी टाइम लगेगा। जब बन जाएगा तब हम बात करेंगे। इसके अलावा मालदीव्स, बहरीन, म्यांमार, यूएई, कुवैत, इन सभी देशों को एससीओ डायलॉग पार्टनर का जो स्टेटस है उसको ग्रांट करने पर भी बातचीत हुई है। वाराणसी को एससीओ के टूरिज्म एंड कल्चरल कैपिटल के तौर पे एक्नॉलेज कर लिया गया है। ये न्यूज़ तो पहले भी आई थी और हमने इस पर डिस्कशन भी किया था कि वाराणसी को नॉमिनेट कर लिया गया है पहली SCO tourism and cultural capital के तौर पे। 2022 से 23 के बीच में ये सिटी रहेगी। देखिए, एससीओ जो एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनल लेवल का, इसमें जो भी मेंबर्स कंट्रीज शामिल हैं उनमें से एक एक सिटी को ये हर साल उठाएंगे और उन्हें टूरिज्म एंड कल्चरल कैपिटल के तौर पर डिक्लेयर कर दिया जाएगा। अब इसका फायदा क्या होगा? इसका फायदा ये होगा कि उस शहर में टूरिज्म, कल्चरल और ह्यूमैनिटेरियन एक्सचेंज को एक सेंटर के तौर पे, मतलब उस सिटी को सेंटर मान के इसे स्प्रेड किया जाएगा और उस शहर को भी इससे फायदा होगा क्योंकि लोग वहां पे विजिट करेंगे। जैसे अभी वाराणसी को अगर डेजिग्नेट कर दिया गया है तो वाराणसी में कई सारे इवेंट्स होंगे 2022-23 के पूरे ड्यूरेशन में, और जो एससीओ मेंबर स्टेट्स हैं उन्हें गेस्ट के तौर पे इन्वाइट किया जाएगा। तो वाराणसी एक तरीके से सेंट्रलाइज फॉर्म में इवॉल्व होगा। यहाँ पर देखिए, जो रेगुलेशंस हैं किसी भी कंट्री के किसी भी सिटी को एससीओ में टूरिज्म और कल्चरल कैपिटल को बनाने को लेकर इसे तैयार किया गया दुशानबे एससीओ समिट में 2021 में। इस दौरान तैयार किया गया कि ठीक है, एक नया सा मैकेनिज्म डेवलप करते हैं ताकि एक शहर चुन लिया जाए जहां पे कल्चर और टूरिज्म को बढ़ावा मिले। एससीओ की बात करते हैं, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ये एक परमानेंट इंटरगवर्नमेंटल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसे 2001 में बनाया गया था और इसके लिए एक चार्टर साइन किया गया था 2002 में। हालांकि ये फोर्स में आता है 2003 में। ये यूरेशियन पॉलिटिकल इकोनॉमिक और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है, यूरोप और एशिया दोनों के देश हैं। ऑब्जेक्टिव ये है कि रीजन में पीस, सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी को इंश्योर किया जाए। जब से एससीओ बना तब से इसने लगातार प्रयास किया कि रीजनल सिक्योरिटी इश्यूज को हैंडल किया जाए, जो रीजनल टेररिज्म है उसके खिलाफ लड़ाई लड़ी जाए, एथनिक सेपरेटिज्म को रोका जाए और रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म को भी रोका जाए। इनिशियली यहां पे देखिए जो मेंबर कंट्रीज हैं पहले उनकी बात कर लेते हैं। Russia, China, Kyrgyz Republic, Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan, India और पाकिस्तान, ये इसके वर्तमान के मेंबर हैं। ईरान का मैं नाम नहीं ले रहा हूं क्योंकि ईरान को अभी फुल फ्लेज्ड मेंबरशिप नहीं मिली है, 2023 तक मिल जाएगी। एससीओ फुल फ्लेज्ड में आने से पहले इसे संघाई फाइव के नाम से पुकारा जाता था। इसमें पांच देश जो हुआ करते थे, those were Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia और तजाकिस्तान। चार देशों को ऑब्जर्वर कंट्रीज का स्टेटस भी दिया गया है, लाइक अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया। और एससीओ में कुछ डायलॉग पार्टनर्स भी हैं जैसे कि अर्मेनिया, अजरबैजान, कंबोडिया, नेपाल, श्रीलंका और टर्की, जिनके साथ बातचीत होती है, although they are not part of this organisation. Official language Russia, Russian और चाइनीज है जिसको इस ऑर्गेनाइजेशन में इस्तेमाल किया जाता है। इसमें कुछ परमानेंट बॉडीज भी हैं जैसे कि एससीओ का सेक्रेटेरिएट है, ये बीजिंग में लोकेटेड है, और एग्जीक्यूटिव कमेटी है रैट्स की, रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर की, ये ताशकंद में लोकेटेड है। ये परमानेंट बॉडीज हैं जो लगातार एससीओ की फंक्शनिंग के लिए काम करते रहते हैं। चेयरमैनशिप जो है वो हर मेंबर स्टेट को रोटेट होती है, एक साल किसी को मिल गई फिर अगले साल किसी और को मिलेगी। एससीओ का सिग्निफिकेंस ये है कि ये एक महत्वपूर्ण संस्था है जिसे यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में ऑब्जर्वर का स्टेटस भी दिया गया है 2005 से ही। ठीक है, हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो India के फर्स्ट लिथियम सेल प्लांट के बारे में है। Minister of state for electronics and information tech यानी कि मेती के जो मिनिस्टर हैं उन्होंने अभी भारत का पहला लिथियम सेल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को तिरुपति आंध्र प्रदेश में इनॉग्रेट किया। देखिए, बहुत सारे डिवाइसेस हम अपने यहाँ इस्तेमाल करते हैं जैसे कि मोबाइल फोन्स, पावर बैंक या फिर आप जो चार्जेबल ईयरफोन्स होते हैं इनका इस्तेमाल करते हैं या स्मार्ट वॉच इस्तेमाल करते हैं, सब में लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन उसको मैन्युफैक्चर India में नहीं किया जाता, बल्कि इनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम डिपेंडेंट हैं दूसरे देशों के ऊपर और हम इसे अपने यहाँ इंपोर्ट करते हैं। ये भी एक महत्वपूर्ण कारण है कि जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं वो India में आने के बाद काफ़ी महंगी हो जाती हैं, because इस बैटरी को हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। लेकिन state of the art facility के तौर पे Chennai based Munoth industry limited ने अभी एक करोड़ रुपए लगाकर इस फैक्ट्री को स्टैब्लिश कर दिया है जहां पर लिथियम सेल तैयार किए जाएंगे। ध्यान दीजिएगा कि मुनोथ इंडस्ट्री लिमिटेड इसके पहले तक महज मोबाइल और पावर बैंक की सप्लायर कंपनी हुआ करती थी, लेकिन अब ये खुद को एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के रूप में स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं। जो फैसिलिटी है, अगर आप ध्यान दें तो जो टेम्पल टाउन है तिरुपति का, वहां पे दो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर हैं और उनमें से एक में लोकेट किया जा रहा है इस मुनोत इंडस्ट्री लिमिटेड को इस प्रकार की बैटरी को बनाने के लिए। जो सेल्स हैं ये पावर बैंक में इस्तेमाल की जा सकती हैं। अभी हाल फिलहाल में पावर बैंक या मोबाइल में जो लिथियम सेल इस्तेमाल होते हैं, हम इन्हें इंपोर्ट करते हैं कई सारे देशों से, जैसे कि चाइना, साउथ कोरिया, वियतनाम और हांगकांग। जो सेल्स हम मंगाते हैं उनका इस्तेमाल कई प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में किया जाता है, जैसे कि मोबाइल फोन्स, हियरेबल्स जैसे कि ईयरफोन्स और वेयरेबल डिवाइसेस जैसे कि स्मार्ट वॉच या फिर, अ, स्मार्ट रिंग्स आती हैं, उनको भी पहना जाता है, जिनका इस्तेमाल आप इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज लेने के पर्पज से करते हैं। सिग्निफिकेंस की बात करें तो इसका फायदा ये होगा कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर का विजन है कि हम India को इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग के ग्लोबल हब के तौर पर डेवलप करें, हम इस टारगेट को अचीव कर पाएंगे by these kind of initiatives. Lithium के बारे में बात करते हैं। लिथियम को 1817 में खोजा गया था एक Swedish chemist Johan August af Watson के द्वारा मिनरल पेटालाइट में। लिथियम आपको ब्राइन डिपॉजिट में भी मिल जाएगा। इसके अलावा लिथियम आपको कई सारे ओर्स में भी मिलता है, जैसे कि स्पोडुमिन, लेपिडोलाइट और एम्बिलोगोनाइट, ठीक है, एम्ब्लीगोनाइट। तो ये हैं जो कुछ ओर्स हैं जिसमें आपको लिथियम मिल जाता है। हमारा next article international treaty on plant genetic resource for food and agriculture के बारे में है। बहुत बड़ा सा नाम है, आपको परेशानी ना हो, कंफ्यूजन ना हो, इसलिए बता देता हूं कि इसे शॉर्ट में कहा जाता है सीड ट्रीटी। तो हम इसे सीड ट्रीटी कहते हैं, आपके लिए समझना आसान होगा, मेरे लिए समझना आसान होगा। तो India अभी सीड ट्रीटी के लिए नाइन्थ सेशन इसकी गवर्निंग बॉडी का होस्ट करने वाला है। बैकग्राउंड ये है कि ये जो international treaty on plant genetic resource for food and agriculture है, जिसे हम सीड ट्रीटी भी कहते हैं, इसे थर्टी फर्स्ट सेशन में अडॉप्ट किया गया था फाओ के, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के, और नवंबर 2001 में ये सीड ट्रीटी एग्जिस्टेंस में आती है। सीड ट्रीटी के अपने कुछ एम्स हैं। पहला एम तो ये है कि फार्मर्स जो क्रॉप्स की डाइवर्सिटी में कंट्रीब्यूट करते हैं पूरी दुनिया में, उसको रिकॉग्नाइज किया जाए। दूसरा काम तो ये है कि हम एक ऐसा ग्लोबल सिस्टम स्टैब्लिश करें जहां पे ना केवल फार्मर्स बल्कि प्लांट ब्रीडर्स और साइंटिस्ट को जो भी प्लांट जेनेटिक मटेरियल है उसकी एक्सेस दी जा सके, जिससे कि अगर वो कोई रिसर्च वगैरह करना चाहते हैं तो कर सकें। फर्दर देखिए, ये भी इंश्योर किया जाएगा कि जहां से भी ये जेनेटिक मटेरियल लिया जा रहा है वहां की लोकल कम्युनिटी को भी उसका फायदा हो। 2004 में ये ट्रीटी इफेक्टिव होती है और 149 कंट्रीज अभी तक इसे साइन कर चुके हैं, रेटिफाई कर चुके हैं, इंक्लूडिंग India.
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्मॉल कंपनीज के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने अभी थ्रेशोल्ड रिवाइज कर दिया है पेड अप कैपिटल के लिए स्मॉल कंपनीज के लिए। स्मॉल कंपनीज कौन सी कंपनीज होंगी according to their paid up capital and their turnover, ये डिसाइड किया जाता है। स्मॉल कंपनी होने के अपने कुछ फायदे होते हैं। अच्छा होगा कि आप बड़ी कंपनी हो लेकिन फिर भी आपको स्मॉल कंपनी कहा जाए, इसीलिए जब भी स्मॉल कंपनी के क्राइटेरिया का थ्रेशोल्ड बढ़ाया जाता है तो कंपनीज खुश होती हैं, क्योंकि अब उन्हें स्मॉल कंपनी होने के फायदे मिलेंगे, जबकि उनका जो टर्नओवर है या पेडअप कैपिटल है वो ज्यादा है। तो आपको समझ में आ गया कि अगर यहां पर पेडअप कैपिटल बढ़ा दिया जाता है तो कंपनीज को इससे लाभ होगा। स्मॉल बिजनेसेस या कॉर्पोरेशंस, पार्टनरशिप या सोल प्रोप्राइटरशिप, किसी की खुद की अपनी ओनरशिप है, ऐसी कंपनीज को छोटी कंपनी या छोटे बिजनेस के तौर पे देखा जाता है जिनके पास होते हैं बहुत कम एम्प्लॉय, जिनके पास बहुत कम एनुअल रेवेन्यू होता है और जो रेगुलर साइज का बिजनेस होता है कॉर्पोरेशन का वो काफी छोटा होता है। कंपनीज एक्ट 2021 डिफाइन करता है रूल्स एंड प्रोविजंस किसी भी स्मॉल कंपनी के लिए। समझिए किस कंपनी को स्मॉल कंपनी के तौर पे क्लासिफाई किया जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने अभी हाल ही में, इनफैक्ट देखिए ये अमेंडमेंट तो 2014 में हो गया था, that was company specification of definition details rule 2014, उसमें अमेंडमेंट किया गया था, लेकिन ये अमेंडमेंट इफेक्टिव हुआ फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2021 को। 2014 में जो अमेंडमेंट रूल्स आए उनको इफेक्टिव किया गया 1 अप्रैल 2021 को। इस स्पेसिफिकेशन, इस अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग स्मॉल कंपनी कौन सी कंपनीज होंगी? कोई भी ऐसी कंपनी जिसका पेडअप कैपिटल पहले 50 लाख होता था तो वो स्मॉल कंपनी होती थी, लेकिन यहां पे जो अमेंडमेंट किए गए 2014 में, जो 2021 में इफेक्टिव हुए, उसमें बदलाव कर दिया गया। मतलब जो पहले 50 लाख का थ्रेशोल्ड था उसे बढ़ा के पेडअप कैपिटल के लिए 2 करोड़ किया गया, और जो उनका टर्नओवर पहले 2 करोड़ था उसे घटा, उसे बढ़ाकर 20 करोड़ किया गया। अच्छा, मन में एक सवाल आ रहा होगा ना, ये पेडअप कैपिटल क्या होता है? पेडअप कैपिटल वो बेसिक कैपिटल होता है जिसके साथ कोई कंपनी अपना काम शुरू करती है। आप कुछ पैसा इकट्ठा करते हैं और उसके साथ अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं, तो उसी पैसे को कहा जाता है पेडअप कैपिटल। तो कुल मिला के 2021 से जो स्मॉल कंपनी थी उसका पेडअप कैपिटल का लिमिट 2 करोड़ हो गया और जो टर्नओवर का लिमिट था वो हो गया 20 करोड़। लेकिन अभी लेटेस्ट रिवीजन हुआ है जिसकी अभी हम चर्चा कर रहे हैं, तो लेटेस्ट रिवीजन के अकॉर्डिंग जो पेडअप कैपिटल 2 करोड़ था स्मॉल कंपनीज के लिए उसे बढ़ा के कर दिया गया 4 करोड़, और जो टर्नओवर था जो पहले 20 करोड़ हुआ करता था उसे बढ़ा के कर दिया गया 40 करोड़। और मैंने आपको बताया कि अगर ये लिमिट्स बढ़ रही हैं तो कंपनीज को इसको लेकर फायदा होगा, क्योंकि अब वो स्मॉल कंपनी होंगे जबकि उनका टर्नओवर ज्यादा होगा, तो वो स्मॉल कंपनी होने के बेनिफिट्स ले सकते हैं। तो स्मॉल कंपनी होने का क्या बेनिफिट है ये भी जानने वाली बात है। आइए मैं आपको बताता हूं। अगर कोई भी कंपनी स्मॉल कंपनी है तो उसको कम कंप्लायंस फॉलो करने पड़ते हैं, जैसे कि उन्हें अपने कैश फ्लो का स्टेटमेंट तैयार नहीं करना पड़ता फाइनेंशियल स्टेटमेंट के पार्ट के तौर पर, उन्हें अपने ऑडिटर्स बार बार बदलने नहीं पड़ते, जैसे कि कंपनी को अपना ऑडिट इंडिपेंडेंट कंपनी से करवाना पड़ता है। लेकिन अगर आप एक ही कंपनी से बार बार ऑडिट करवाएंगे तो फिर तो आपके दोस्त बन जाएंगे, आप जो बोलेंगे वही ऑडिट रिपोर्ट वो तैयार कर देंगे। इसीलिए जो नॉर्मल कंपनीज होती हैं उनसे कहा जाता है कि आपको अपनी ऑडिट कंपनीज को चेंज करना पड़ेगा बार बार, आप एक ही कंपनी से अपना ऑडिट बार बार नहीं करवा सकते। लेकिन ऐसी कोई समस्या स्मॉल कंपनीज के साथ नहीं है, वो चाहे तो एक ही कंपनी से अपने ऑडिट करवाते रहें। फर्दर जो नॉर्मल कंपनीज या जो बड़ी कंपनीज हैं वो उनको इन जनरल अदर कंपनीज को चार मीटिंग्स करनी पड़ती हैं साल भर में, जबकि जो स्मॉल कंपनीज होती हैं उन्हें केवल दो बोर्ड मीटिंग्स करनी होती हैं, उनका काम चल जाएगा। एनुअल रिटर्न जो कंपनी का होता है वो कंपनी का सेक्रेटरी भी फाइल कर सकता है और अगर उन्होंने कोई कंप्लायंस फॉलो नहीं किया है तो उन्हें कम पेनल्टीज लगाई जाती हैं। तो ये फायदे हैं स्मॉल कंपनी होने के, इसीलिए ये थ्रेशोल्ड बढ़ाना कई सारी कंपनीज के लिए फायदेमंद हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एशियाटिक कैरेकल के बारे में है। कैरेकल जो बहुत लंबे समय से स्पोर्ट का हिस्सा रहा है, चीता को जिस तरीके से एक्सप्लॉइट करके खत्म कर दिया गया India से नोबिलिटी के द्वारा, राजे रजवाड़ों के द्वारा, वैसे ही कैरेकल का भी इस्तेमाल उनके द्वारा किया गया पास्ट में। और आज की स्थिति यह है कि वो अपने सर्वाइवल को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं, जबकि पास्ट में दोनों ही स्पीसीज बहुत बड़ी संख्या में भारत में हुआ करती थी। खैर, चीता को तो एक बार फिर से री इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। अब जरूरत यह है कि हम एशियाटिक कैरेकल को भारत में बचा लें, कहीं हमें भी इन्हें नामीबिया या अफ्रीका के किसी अन्य देश से लाना ना पड़ जाए। एशियाटिक कैरेकल एक medium sized locally threatened cat species है। समझने की बात यह है कि जंगली बिल्ली की एक प्रजाति है जो भारत में अब लगभग एक्सटिंक्ट होने वाली है। इसके कुछ पर्शियन नाम भी हैं, जैसे कि शियाह गोश, जिसका मतलब होता है काले कान, ब्लैक ईयर्स। वो आप इस इमेज में भी देख पा रहे होंगे जहां से अपना नाम डिराइव करते हैं। इनका साइंटिफिक नेम है कैरेकल कैरेकल स्किमित्सी, जो बहुत अनयूजुअल है कि आपसे पूछा जाए। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो भारत में आपको राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश में मिल जाएंगे। रीजन वाइज आपको कच्छ, मालवा प्लेटू और अरावली के हिल रेंज में दिख जाएंगे। India के अलावा ये कई सारे अन्य देशों में मिल जाएंगे जो जिनकी संख्या एक दर्जन से ज्यादा है, जो अफ्रीका, मिडिल ईस्ट, सेंट्रल और साउथ एशिया से बिलोंग करते हैं। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करते हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये है least concern, wild life protection of 1972 के शेड्यूल वन में है और साइट्स के अपेंडिक्स वन में। 2021 में national board for wild life ने, जो कि ministry of environment forest and climate change के तहत काम करते हैं, कैरेकल को इन्होंने क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज की लिस्ट में शामिल कर लिया ताकि उनकी रिकवरी के लिए काम किया जा सके। क्या इस प्रकार के जीवों को पढ़ना सही है? क्या यूपीएससी ऐसे जीवों के ऊपर प्रश्न पूछती है? तो जवाब है हाँ, और प्रश्न 2012 में पूछा गया। आपके सामने चार जीवों के नाम थे और पूछा गया था कि नेचुरली India में इनमें से कौन से पाए जाते हैं। हम सभी लोगों को पता है कि चीता को अब रीइंट्रोड्यूस किया गया है 2022 में, तो चीता तो नहीं पाए जाते थे, इसे क्रॉस करके बाकी सही जवाब था। तो आंसर था बी वन थ्री एंड फोर। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल कलर रेवोल्यूशन के बारे में है। चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने September 16 को यह अपील की रशिया, India और बाकी एससीओ के मेंबर्स से कि वो कोऑपरेट करें एक दूसरे के साथ और किसी भी फॉरेन पावर को उनके देश में गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज ना करने दें, जिससे कि कलर रिवोल्यूशन शुरू हो जाए। मैं आपको बता दूं कि कलर रिवोल्यूशन क्या है। कलर रिवोल्यूशन पास्ट में हुई कई सारी अपराइजिंग्स को कहा जाता है जिन्होंने किसी न किसी कारण से कलर, जो कलर है वो एक नाम डिराइव कर लिया। जैसे कि ऑरेंज रिवोल्यूशन को ऑरेंज रिवोल्यूशन यूक्रेन में इसलिए कह दिया गया because जो अपोजिशन के लीडर्स थे उन्होंने ऑरेंज कलर को अपने इलेक्शन कैंपेन में इस्तेमाल किया, तो बाद में जो रिवोल्यूशन शुरू हुआ उसको ऑरेंज रिवोल्यूशन कह दिया गया। बट ऐसे ही कलर्स के नाम पे कई सारे रिवोल्यूशन इसके पहले जो कम्युनिस्ट नेशंस हुआ करते थे ईस्टर्न यूरोप के, वहां पर हुए और 2000 के आसपास भी ये रेवोल्यूशंस हुए मिडिल ईस्ट में और एशिया में। तो जो कम्युनिस्ट कंट्रीज हैं या फिर जो भी गवर्नमेंट्स हैं वो बड़ा घबराते हैं इस कलर रिवोल्यूशन को लेकर और अक्सर ऐसे रिवोल्यूशंस में आरोप लगते हैं कि जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो इंटरवीन करती हैं और ऐसे रिवोल्यूशंस को करवाती हैं। तो निश्चित तौर पे शी जिनपिंग इस प्रकार के स्टेटमेंट को देकर अवेयर करना चाहते हैं एससीओ की मेंबर कंट्रीज को कि आप ऐसे रिवोल्यूशन से बचिए और इन वेस्टर्न कंट्रीज के प्रभाव से भी बचिए। लार्ज स्केल मोबिलाइजेशन अक्सर इन रेवोल्यूशंस में देखा जाता है, लोग सड़कों पे आ जाते हैं, फ्री इलेक्शन, रिजीम चेंज की मांग करते हैं और इन जनरल वो अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट को या लीडर्स को सत्ता से हटाने की कोशिश करते हैं। ऐसे कुछ रेवोल्यूशंस की बात करें तो ऑरेंज रेवोल्यूशन हुआ था यूक्रेन में 2004 नवंबर से 2005 जनवरी के बीच में। ट्यूलिप रेवोल्यूशन हुआ किर्गिस्तान में, जहां पे 2005 के अर्ली टाइम में किर्गिस्तान के प्रेसिडेंट अस्कर अकायेव को गद्दी से उतारकर फेंक दिया गया। जैस्मिन रिवोल्यूशन होता है ट्यूनीशिया में दिसंबर 2010 जनवरी 2011 में, जिसके बाद तो सीरीज ऑफ रिवोल्यूशन स्टार्ट हो जाते हैं मिडिल ईस्ट में। ये रेवोल्यूशंस करप्शन, अनएम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन और पॉलिटिकल फ्रीडम ना होने की वजह से शुरू हुए थे। तो ये तो मामला रहा कलर रिवोल्यूशन का। अब करेंगे रिवीजन। एससीओ हेडक्वार्टर्ड है संघाई में, बिल्कुल गलत है। संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसका नाम जरूर है, लेकिन ये हेडक्वार्टर्ड है, नहीं, इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो बीजिंग में है, तो ये गलत हो गया। India का first lithium cell plant GIFT City Gujarat नहीं, ये है तिरुपति आंध्र प्रदेश में, तो ये भी गलत हो गया। स्मॉल कंपनीज 2021 में कंपनीज एक्ट जो अमेंडमेंट हुआ इसको डिफाइन करता है स्मॉल कंपनीज के प्रोविजंस को, ये तो सही है। जैस्मिन रिवोल्यूशन यूक्रेन में हुआ, बिल्कुल गलत है, ये हुआ ट्यूनीशिया में। तो ये तो रहा हमारा आज का ये सेशन। आज का ये सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।